Hello students, welcome to Varsha's tutorials. आप मेरे साथ देख रहे हैं CBSE science 10 simple and easy method में। हमने स्टार्ट की है टेस्ट सीरीज। आज बच्चों मैंने पहले आपको असर्शन रीजनिंग पूरा करा दिया है और आपने मेरे वीडियोस देखे होंगे। आज जो मैं आपको टेस्ट सीरीज का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कराने जा रही हूँ, chemistry के अंदर जो XY types of questions आते हैं या जिसको हम कहते हैं AB types of question, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ट्विस्टेड होते हैं, थोड़े टफ होते हैं और बच्चे इसमें मैक्सिमम मिस्टेक्स करते हैं। लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, आप मेरे साथ जुड़िए, चैनल subscribe कीजिए, मेरे सारे वीडियोस देखिए और कॉन्सेप्ट्स बहुत सिंपल एंड इजी मेथड में सॉल्व कीजिए, समझिए उसे। और यदि आपने मेरे पहले वीडियोस नहीं देखे हैं, मैंने chemistry से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं ऑलरेडी वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, आप उनको डिटेल में पढ़िए, अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर कीजिए और उसके बाद ये मेरी टेस्ट सीरीज सॉल्व करने बैठिए। आप देखिए क्या फटाफट आप क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम आज का हमारा सेशन स्टार्ट करते हैं। आज जो मैं आपको कराने जा रही हूँ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है X Y types of questions, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ती हूँ। ये हमारे एनसीईआरटी की बुक का ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन मैं पढ़ रही हूँ। A solution of a substance X is used for white washing. आपको ये क्वेश्चन दिया है। अब इसमें आपको दो क्वेश्चंस पूछे। Name the substance X and write its formula. इसका सेकेंड पार्ट है write the reaction of the substance X named in above with water. यानी आपको सब्सटेंस X कौन सा है ये बताना है और इसके बाद इसकी वाटर के साथ रिएक्शन बतानी है। आप पहले इसके की पॉइंट समझिए। यहाँ पर एक सब्सटेंस पूछा है X जो यूज होता है व्हाइट वॉशिंग में, तो आपको वो सब्सटेंस बताना है जो व्हाइट वॉशिंग में यूज होता है। वो सब्सटेंस हमारा X होगा और इसके बाद इसके रिएक्शन आपको वाटर से बतानी है। तो चलिए आप जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो the substance X used for white washing is quick lime, जिसको हम कहते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। और इस X का फॉर्मूला क्या है जो आपको क्वेश्चन वन में पूछा है, फॉर्मूला है CaO, कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम इसका सेकेंड पार्ट देख लेते हैं। When quicklime is mixed with water, हम सब जानते हैं स्लेक लाइम फॉर्म होता है और ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, बहुत अमाउंट में हीट निकलती है। तो हम देखते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, आपको हमेशा जब भी आप केमिकल इक्वेशन लिखते हैं आपको इसके फिजिकल स्टेट जरूर लिखने चाहिए और इक्वेशन बैलेंस होनी चाहिए।
कैल्शियम ऑक्साइड जो हमारा क्विक लाइम है सॉलिड स्टेट में, ये रिएक्शन करता है वाटर से, जैसे आप देख रहे हो लिक्विड में आपस में रिएक्ट होते हैं और बनता है हमारा स्लेक्ड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो एक्वस होता है। और इसके साथ साथ आप डेल्टा साइन देख, देख रहे हैं, रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, बहुत अमाउंट में हीट निकलती है। तो ये आपका फर्स्ट एंड सेकंड का आंसर हो गया। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, ये भी अगेन एनसीईआरटी से रिले, एनसीईआरटी की बुक का ही क्वेश्चन है ये। A shiny brown coloured element X on heating in air becomes black in color. Name the element X and the black color compound formed. यानी आपका बताना है कि एक शाइनी ब्राउन कलर का एलिमेंट है एक्स, इसको जब आप एयर के साथ हीट करते हो, यानी एक्स है, आप जब इसको ऑक्सीजन के साथ हीट करते हो तो ये जो कंपाउंड बनाता है वो ब्लैक कलर का होता है। देखिए अब यहाँ पर दो हिंट है, हम की पॉइंट्स देख लेते हैं। एक तो सबसे पहले शाइनी ब्राउन कलर्ड, आप देखिए शाइनी होगा तो शाइनी होगा एलिमेंट मतलब वो मेटल होगा, और हम सब जानते हैं शाइनी ब्राउन कलर का एलिमेंट कौन सा होता है, कॉपर। तो हमारा कॉपर जो होगा, एक्स जो होगा, वो एलिमेंट हमारा होगा कॉपर। अब इन्होंने कहा है कॉपर को हम एयर मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं, तो जब हम ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं तो ब्लैक कलर का हम सब जानते हैं कॉपर ऑक्साइड फॉर्म होता है। तो चलिए पहले हम इसको स्क्रीन पे आप देखिए, मैंने इसको एक्सप्लेन किया है। हमारा जो शाइनी ब्राउन कलर का एलिमेंट है वो होगा एक्स, एक्स हमारा होगा कॉपर। आप रिएक्शन में देख रहे हो कॉपर, ये सॉलिड ब्राउन कलर की मेटल होती है, ये एयर की ऑक्सीजन से रिएक्ट करती है, हम इसको हीट करते हैं। आप देख रहे हो हमारा C U O copper two oxide, black colour की पाउडर मिलती है। कॉपर टू ऑक्साइड को हम क्यूप्रिक ऑक्साइड भी कह सकते हैं। आप जानते हैं वेरिएबल वैलेंसी कॉपर शो करता है। यदि सी यू टू ओ है तो हम कहेंगे क्यूप्रस ऑक्साइड, सी यू ओ है मतलब कॉपर टू ऑक्साइड, इसे हम कह सकते हैं क्यूप्रिक ऑक्साइड। तो हमारा ब्लैक कलर का कंपाउंड क्यूप्रिक ऑक्साइड यानी कॉपर टू ऑक्साइड फॉर्म होता है। तो इसका आंसर क्या आएगा? फर्स्ट का आएगा एलिमेंट एक्सेस कॉपर और सेकंड आएगा the black coloured compound copper two oxide means cupric oxide is formed. तो ये क्वेश्चन वन एंड क्वेश्चन टू आपको क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब हम क्वेश्चन थ्री की ओर बढ़ते हैं। पहले आप स्क्रीन पे देखिए, आपको एक रिएक्शन दी हुई है, मैं पढ़ देती हूँ। रिएक्टेंट है हमारे ए, ये रिएक्ट कर रहा है plus A plus B C, ये बी सी कंपाउंड है, इससे रिएक्ट कर रहा है। ए सिंगल है यानी कोई एलिमेंट होगा, ये रिएक्ट करके बना रहा है ए सी, कंपाउंड ए सी बना रहा है और अलग से एलिमेंट निकल गया बी। दूसरी रिएक्शन दी है ए बी यानी एक कंपाउंड है प्लस सी डी, ये आपस में रिएक्ट कर रहे हैं और बना रहे हैं ए सी प्लस बी डी।
आपका क्वेश्चन ये है, मैंने आपको, आप जैसे देख रहे हो आपको रिएक्शन समझ में आ गई है। आप पहले क्वेश्चन देखिए, identify the type of reactions mentioned above in 1 and 2। यानी आप जो फर्स्ट देख रहे हैं और आप सेकंड देख रहे हैं, इसमें आपको बतानी है कौन सी टाइप की इक्वेशन है। इसके अलावा आपको ये भी बताना है, give one example for each type in the form of a balanced chemical equation. इसके अलावा आपको एक एक एग्जाम्पल बताना है। चलिए अब हम फर्स्ट देख लेते हैं, जिसमें मैंने ए प्लस बी सी, ये it gives A C plus B. हम सब जानते हैं ये कौन सी रिएक्शन है। यहाँ पर एक कंपाउंड है, एक मेटल है। मेटल ए जो है वो देखिए आप बी सी में से बी को रिप्लेस कर रहा है और उसकी जगह खुद ले रहा है, मतलब ये कौन सी रिएक्शन हुई, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो ये हमारी रिएक्शन है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जहां पर A is more reactive than B, तो उसने बी को हटा दिया कंपाउंड में से और खुद उसकी जगह लेके ए सी बना लिया और बी अलग हो गया। इसका आपको एक एग्जाम्पल देना है। हम सबसे सिंपल वाला जो आपके बुक में भी आपने किया हुआ है, हम आयरन और कॉपर सल्फेट का ले लेते हैं। आयरन जो सॉलिड फॉर्म में, ये कॉपर सल्फेट ब्लू विट्रियोल हम जिसको कहते हैं, ये एक्वस में हम लेते हैं। आपस में रिएक्शन होती है, आप जानते हैं iron is more reactive than copper, तो आयरन कॉपर सल्फेट में से कॉपर को रिप्लेस कर देगा, कॉपर की पाउडर आपको अलग नजर आएगी और हमारा F E S O four ferrous sulphate, इसका ग्रीन कलर का, पेल ग्रीन कलर का हमें एक्वस सोल्यूशन हमें मिल जाएगा। ये रिएक्शन तो आपने लैब में भी सबने की होगी। इसमें एक आपको लिखना है, यदि आपको ये डिफिकल्ट लगती है तो आप नीचे वाले रिएक्शन भी लिख सकते हैं, सिंपल है। हम जिंक ले लेते हैं सॉलिड फॉर्म में, जिंक डस्ट भी ले सकते हैं। इसकी रिएक्शन हम करते हैं blue vitriol aqueous copper sulphate के साथ, आपस में रिएक्शन होती है, zinc is more reactive than copper, तो जिंक क्या करता है, कॉपर सल्फेट में से कॉपर को डिस्प्लेस कर लेता है और खुद उसकी जगह ले लेता है, तो हमारा Z N S O four zinc sulphate बन गया और कॉपर इसमें से अलग हो गया। ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब सेकंड वाला देखिए, जिसमें हमने किया था A B plus C D, it gives A C plus B D. ये कौन सी रिएक्शन है, बहुत सिंपल है। आप देखिए ए बी और सी डी में एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहे हैं, तो एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहे हैं मतलब हमारी कौन सी रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट। तो हमारी ये रिएक्शन है डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। चलिए अब इसका एक एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। आपको सबको पता है डबल डिस्प्लेसमेंट में हमेशा दोनों जो रिएक्टेंट्स होंगे वो एक्वस फॉर्म में होंगे, क्योंकि एक्सचेंज ऑफ आयन हमेशा एक्वस सोल्यूशन में होता है। इसमें दो हमारे प्रोडक्ट्स बनेंगे, जिसमें से एक इनसोल्यूबल प्रेसिपिटेट होगा और दूसरा हमारा सोल्यूबल कंपाउंड होगा। तो हम देख लेते हैं इसको, sodium sulphate N A two S O four aqueous, इसके रिएक्शन हम कराते हैं बेरियम क्लोराइड BaCl2, ये भी एक्वस होगा, आपस में रिएक्शन होती है और क्या बनता है, बेरियम सल्फेट। ये इसके व्हाइट कलर के प्रेसिपिटेट बनते हैं, ये सॉलिड फॉर्म में बनता है जो हमारे, अ, अ, सोल्यूशन के अंदर डिसॉल्व नहीं होता, और हमारा नेक्स्ट बन जाता है हमारा कंपाउंड NaCl जो एक्वस होगा। तो ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है विथ एग्जाम्पल। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है, a shiny metal E on burning gives a dazzling white flame and change to a white powder F. A shiny metal E, metal जो है शाइनी है, dazzling flame के साथ वो जल रही है। आपको यहां बताना है identify E and F and write the balance chemical equation. Does E undergo oxidation or reduction? अब हम सबको पता है कि जो शाइनी मेटल E जो बर्न होती है डेजलिंग व्हाइट फ्लेम के साथ, वो तो एक ही मेटल होती है, हम जानते हैं। तो हमारा E होगा, आंसर होगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम को जब हम, अ, बर्न करते हैं ऑक्सीजन के साथ, तो आप सब जानते हैं व्हाइट कलर का पाउडर मिल जाता है हमें, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो हमारा जो F होगा वो होगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो आपको A का आंसर क्लियर हो गया होगा, हमारा E होगा मैग्नीशियम और हमारा F जो होगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। रिएक्शन देख लेते हैं, बैलेंस रिएक्शन आप देखिए स्क्रीन के ऊपर, Mg plus O2, Mg solid है, O2 gas है, हमारा MgO magnesium oxide solid powder हमारी बन जाती है। यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन 2 है, यहाँ पर ऑक्सीजन 1 है, तो मैंने ऑक्सी-, MgO को 2 लिखा। बैलेंस करने के लिए हमने भी Mg को 2 किया, यानी हमारी balance equation two Mg plus O two is equal to two MgO। Balancing कैसे करना है मैंने आपको केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस में बहुत डिटेल में पढ़ाया है। आप मेरे वीडियोस देखिए और बहुत सिंपल और इजी मेथड में बैलेंसिंग कैसे करते हैं वो सीखिए, समझिए। अब इसका लास्ट पार्ट है सी, आपको बताना ये रिएक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन है या रिडक्शन रिएक्शन है। हम देख रहे हैं यहाँ मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, यानी हमारी रिएक्शन कौन सी होगी, ऑक्सीडेशन। तो हमारी ये रिएक्शन होगी ऑक्सीडेशन। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर 5 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारा, a metal X when added to zinc sulfate solution shows no change in the color of the solution. The metal X is also used to join railway tracks.
आपको इसमें बताना है, आपको के, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है identify the metal X. B है आपका what is the other reactant use with metal X to join railway track. आपका सी है, सी है name the methods used to extract metal X. अब हम सबको पता है की पॉइंट क्या है, ये हमारी रिएक्शन है थर्माइट वेल्डिंग की, जो आपने मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में पढ़ा है। तो अब आप देखिए यहाँ पर एक मेटल एक्स है जो जिंक सल्फेट सोल्यूशन से रिएक्ट कर रही है, कंपाउंड तो बन रहा है लेकिन कंपाउंड में कलर चेंज नहीं होता। तो हमारी जो मेटल एक्स होगी वो होगी एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम होगी क्योंकि एल्यूमिनियम जब जिंक सल्फेट से रिएक्शन करता है, aluminium is more reactive than zinc, तो ये एल्यूमिनियम सल्फेट बनता है जो जिसका कोई कलर चेंज नहीं होता। तो हमारी जो मेटल एक्स होगी वो होगी हमारी aluminium, as it does not show any change in colour. हमारा बी देखिए, कौन सा रिएक्टेंट रेलवे ट्रैक में एल्यूमिनियम के साथ यूज होता है? हम सब जानते हैं आयरन। ये थर्माइट वेल्डिंग है, हम एल्यूमिनियम के F E two O three के साथ रिएक्शन करते हैं, मेल्ट हो जाता है और आयरन के रेलवे ट्रैक के अंदर जो क्रैक्स हैं वो ज्वाइन हो जाते हैं। तो ये जो है एल्यूमिनियम जो है ये ज्वाइन इसके साथ आएगा। दूसरा जो हमारा जो दूसरा, अ, रिएक्टेंट यूज हो रहा है वो आएगा हमारा iron oxide F E two O three. Next last है इसका extraction of metal X. Aluminium को एक्सट्रैक्ट करने के दो मेथड हैं। आपको जो, आपने जो अभी एनसीईआरटी के मेटल एंड नॉन मेटल में पढ़ा है वो है इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन। आप सबको पता है ये जो, अ, बहुत एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं इनको हम मोल्टन स्टेट में, अ, एल्यू-, अ, बॉक्साइट ओर से हम एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। लेकिन इसके अलावा एक और मेथड होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, दैट इज ये, अ, बॉक्साइट ओर से ही निकालते हैं, वो है Hall Héroult process. Hall Héroult process bauxite ore से एल्यूमिनियम निकालने के लिए सबसे एक्सट्रैक्शन की बेस्ट मेथड है। तो आपको ये पूरे क्वेश्चन 1 से लेकर 5 तक आपको क्लियर हो गए होंगे।